हेलो एवरीवन, आज है 10 अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे रेल विकास निगम और IRCON इंटरनेशनल की। दोनों ही शेयर सरकारी कंपनियां हैं, दोनों ही कंपनियां रेलवे के सेक्टर से जुड़ी हुई है और दोनों के मर्जर की बात भी चल रही है। हालांकि मर्जर की बात चल रही है, प्रोसेस होने में और ये सब होने में बहुत लंबा वक्त लगता है। तो वीडियो में हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे और ये भी चर्चा करेंगे कि दोनों का फ्यूचर है कि नहीं और ख़रीदारी के मौके बनेंगे कि नहीं। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो बात करते हैं रेल विकास निगम के साथ। 30 से 31 रुपए का ये शेयर है। पिछले एक महीने में अगर देखें तो पिछले एक महीने में रेल विकास निगम के शेयर जहां पर था वहीं पर आ चुका है। देखिए थोड़ी बहुत उठापटक जरूर देखने को मिलती है, नीचे ये जाता है तो वापस तेजी आती है, वापस नीचे वापस तेजी। ज़्यादा मूवमेंट पिछले एक महीने में देखने को नहीं मिली है, जबकि पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो भाई साहब मार्केट सबको लॉटरी लगा रहा था, बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही थी। एक साल में अगर हम देखें तो पिछले एक साल में रेल विकास निगम में 63% का ग्रोथ है। अट्ठारह रुपए का शेयर था, 35 तक गया, लेकिन उसके बाद अगर देखें तो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है और वो रेजिस्टेंस है भैया 30 रुपए के ऊपर का रेजिस्टेंस। वहां पर पहुंचते ही पता नहीं क्यों ये शेयर के हाथ पैर फूलने लगते हैं और ये वापस नीचे जाने की तरफ कोशिश करता है। हालांकि एक चीज है जो इनके शेयर में और ज्यादा जान फूंक सकती है और वो भैया मर्जर की बात है और सरकार कोई अलग से अपना गेम खेल ले, क्योंकि जाहिर सी बात है अगी, अगर अभी अगर हम देखें तो भैया सरकार ही गेम खेल रही है। सरकार एक अनाउंसमेंट करती है और सरकारी शेयर दौड़ जाता है और ये चीज़ें देखने को मिल रही है हमें। तो रेल विकास निगम देखो, पहली चीज़ तो ये कि बहुत ही बेहतरीन शेयर है, ये लॉन्ग टर्म का शेयर है, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। और जब भी ये टूटेगा, खास करके जब भी ये 30 रुपए के नीचे जाएगा, मेरे हिसाब से खरीदारी के मौके वो बनने वाले हैं, तो उस चीज़ को याद रखिए। यहाँ पर देखें तो मिड कैप शेयर है, 6500 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम ट्रेड काफ़ी कम है, 33 लाख के आसपास नजर आ रहे हैं। शेयर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर 78.20% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। प्रमोटर मतलब सरकार है यहाँ पर, ठीक है। और सरकार अपनी हिस्सेदारी को भैया आने वाले समय में कम करती नजर आएगी, 75% के नीचे अपनी होल्डिंग्स को लेकर आएगी सरकार। 0.26% एफ आई एल्स के पास है। म्यूचुअल फंड ने भैया बिकवाली करी है इस बार। 0.55% की होल्डिंग 0.37% पर पहुंच चुकी है। 8.72% की होल्डिंग इंश्योरेंस कंपनी के पास है जो उन्होंने मेंटेन रखी है। एल आई सी के पास बहुत बड़ी होल्डिंग है। देखिए डिविडेंड पेइंग शेयर है, पर शेयर आपको एक रुपये चौदह पैसे डिविडेंड पे कराए तो बहुत अच्छी बात है।
बहुत अच्छी बात है ये डिविडेंड को लेकर अगर हम देखें तो। RVNL देखने की कोशिश करें तो भैया अब तक कोई भी आपको ये नहीं कहेगा कि बेच दो, हर कोई कहेगा खरीदारी करो, और मैं भी उन्हीं में से हूँ। मैं पिछले जब से आया है ये शेयर तब से मेरी एक ही रिकमेंडेशन रही है, जब भी टूटे खरीद लो इसको। बेचने के बारे में यहाँ पर सोचना नहीं चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए खरीदो। पहली चीज़ तो ये कि आपको यहाँ पर डिविडेंड मिलता रहेगा, अच्छा डिविडेंड मिलता रहेगा, और शेयर के और शेयर में ग्रोथ भी आनी है। रीज़न ये है कि रेलवे से जुड़ा हुआ है, रेलवे भैया कोरोना की वजह से काफ़ी ज़्यादा मार झेल रहा था और अब एक बड़ी रफ्तार के लिए दौड़ने को तैयार भी है, और सरकार भैया रेलवे को लेकर कोई ना कोई गेम खेलने वाली है आने वाले वक्त में, ये बात भी तय है। यहाँ पर देखें तो रेवेन्यू इनके लगातार बढ़े हैं और ये अच्छी बात होती है। कोरोना काल में भी रेवेन्यू बढ़े हैं इनके। तो देखिए आप यहाँ पर 5,900 करोड़ के रेवेन्यू 15,400 करोड़ पर है। प्रॉफिट्स भी देखें तो भैया वो बढ़े हैं, कोरोना काल में भी, भी बढ़े हैं इनके प्रॉफिट्स, तो ये अच्छी बात है। 922 करोड़ के प्रॉफिट है तो कंपनी बुरी तो पहली चीज़ नहीं है। RVNL सब कुछ हरे निशान में है भैया, खरीदो, क्यों नहीं खरीद रहे हो? खरीदने का भी सही मौका है। वैल्यूएशन भी देखें तो कम है, पी सात का है यहाँ पर, 28 का इसका सेक्टर का पी है, मतलब सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर अवेलेबल है। 100% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो, खरीदारी करो, खरीदारी करो, बेचने की बात कोई भी नहीं कर रहा है और कोई भी करेगा भी नहीं यहाँ पर। और मैं यही कहूँगा कि ये शेयर में अगर आप खरीदारी करते हो तो आपका जो नज़रिया है वो और 3-4 साल के लिए होना चाहिए यहाँ पर। डिविडेंड तो आपको बोनस में मिलता ही रहेगा, और अगर शेयर एक साल में मान लीजिए कि 3-4 रुपये भी अगर ये बढ़ जाता है तो भैया आराम से 15-20% का रिटर्न आपका कहीं नहीं गया यहाँ पर। तो चीज़ें को समझिए, उस हिसाब से यहाँ पर ट्रेड करिए। और मेरे हिसाब से रे-, Rail Vikas Nigam बहुत ही बेहतरीन कंपनी है ये। लेकिन हाँ, अगेन किसी एक प्राइस पे बहुत ज़्यादा शेयर्स मत खरीद लेना। 30 रुपए के आसपास जाए थोड़ी सी क्वांटिटी खरीद लो, हर एक रुपए की गिरावट में ऐड करते चले जाओ, इस तरीके से गेम खेलो यहाँ पर आप। फिर ये मत कहना कि सर 30 पे खरीदा है अब 29 पे आ गया क्या करे। तो मैंने पहले ही बता के रखता हूँ भैया कि थोड़ी क्वांटिटी ऐड करो, क्योंकि मार्केट जब ऑल टाइम हाई पे बैठा हो ना तब एक प्राइस पे बहुत सारे शेयर्स कहीं पे नहीं ऐड करने चाहिए, तब धीरे धीरे वाला गेम खेलना चाहिए, ठीक है। दूसरा है IRCON इंटरनेशनल, ये बेहतरीन कंपनी है, इसमें कोई शक नहीं है। 46 रुपीज़ का ये शेयर है और हालांकि पिछले कुछ वक्त में कोई अच्छा खासा इसने प्रदर्शन नहीं किया है, लेकिन कोरोना काल में जब से ये शेयर आपको 40 रुपए के आसपास मिल रहा है तब से मेरी यहाँ पर बाइंग की रिकमेंडेशन रही है। देखो अगेन कह रहा हूँ मैं, जब ये इससे पहले हाई प्राइस पे था तब मैंने कभी इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाया है, लेकिन जब ये टूटकर 40-45 के आसपास पहुंचा तब जाके मैंने इसको पकड़ा और मैंने कहा कि हाँ चांसेस है यहाँ पर पैसे बनने के, तो खरीदारी करके चल सकते हो। 46 रुपीज़ का शेयर है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में IRCON इंटरनेशनल के शेयर में तीन परसेंट का ग्रोथ भी नज़र आया है। और तो और अगर हम बात करने जाए तो कंपनी के प्रोजेक्ट, कई सारे प्रोजेक्ट कंपनी के हैंडल करती है। न्यू सोलर प्रोजेक्ट के साथ IRCON इंटरनेशनल की जो टोटल ऑर्डर बुक है वो तकरीबन तीन हज़ार साठ करोड़ तक पहुंच चुकी है। तो ये बहुत अच्छी बात है। कंपनी के पास कई सारे प्रोजेक्ट है, कई सारे प्रोजेक्ट पर कंपनी काम कर रही है, नए नए सोलर प्रोजेक्ट पे काम करे, काम तो करते ही है, रेलवे के प्रोजेक्ट पर भी काम करती है ये कंपनी। और तो और जो मर्जर की बात है, ठीक है, RVNL और IRCON का मर्जर अगर ये हो जाता है, ठीक है, देखिए अगेन मैं कह दूं ये एक प्रपोजल है, ठीक है, ठीक है, ये प्रपोजल दिया गया है गवर्नमेंट बॉडीज की तरफ से। अब ये प्रपोजल के ऊपर भैया चर्चा होगी, कुछ लोग फेवर में होंगे, कुछ लोग फेवर में नहीं होंगे, कुछ अपोज करेंगे यहाँ पर, और एंड ऑफ द डे कुछ डिसीजन निकल कर आएगा। उस डिसीजन को इम्प्लीमेंट करने में और बड़ा लंबा वक्त अब बीत जाएगा, कैसे करना है, क्या करना है। तो याद रखिए ये बहुत लंबा प्रोसेस है। आईडीबीआई बैंक का प्राइवेटाइजेशन अभी भी नहीं हो पाया है, ठीक है। और तो और RVNL और IRCON मेरे हिसाब से बड़ा लंबा वेट करना पड़ेगा यहाँ पर। तो ऐसा नहीं है कि एक दो महीने में सब कुछ ठीक हो जाएगा, लंबा प्रोसेस है, लंबा इंतज़ार भी आपको करना पड़ेगा। एक साल में आपको उनतीस बीस परसेंट का उन्नीस बीस परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है। जब भी ये ऊपर गया है, पचास के ऊपर निकला है, इसके भी हाथ पैर फूलने लगे हैं और ये नीचे की तरफ टूटता हुआ नजर आया है, ठीक है। लेकिन नीचे के लेवल पर ये जब भी पहुंचा है, ठीक है, चालीस के नीचे जब भी पहुंचा है, चालीस के आसपास जब भी पहुंचा है, खरीदारी के बहुत ही बढ़िया मौके बने हैं। तो उस चीज़ को भी याद रखिए। और ये वो कंपनी है जो भैया डिविडेंड बहुत अच्छा पे करती है, वो भी मैं अब वो भी अब मैं आपको समझाऊंगा। तकरीबन चार हज़ार चार सौ करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, स्मॉल कैप शेयर है। और देखिए सरकारी कंपनी ये भी है। सेवेंटी थ्री परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, two point twenty four F I, zero point zero two mutual fund के पास है। यहाँ पर इंश्योरेंस कंपनी के पास कुछ भी नहीं है। देखने की कोशिश करें तो एट्टी फाइव परसेंट का डिविडेंड पे कर रहा है ये। उसके बारे में अगर हम बात करें डिविडेंड की, तो यहाँ पर मैं आपको ठीक से समझाऊंगा उसके बारे में। तो ये डिविडेंड है भैया, और इसी साल इन्होंने तीन बार डिविडेंड पे किया है। इसी साल पहले एक रुपये तीस पैसे, फिर एक रुपये पैंतालीस, फिर पैंतालीस पैसा, फिर एक रुपये सत्तर पैसा। पिछले साल दो बार पे किया था। पहली बार में ही तेरह रु-, तेरह रुपये पैंतालीस पैसे का डिविडेंड था, फिर दो, फिर दो रुपये का, मतलब तकरीबन पंद्रह रुपये पचास पैसे का डिविडेंड पिछले साल पे किया था। और इस साल अगर हम देखें तो इस साल भी इस कंपनी ने कम से कम, कम से कम, कम से कम आपको साढ़े तीन रुपए का डिविडेंड पे कर चुका है ये।
तो डिविडेंड से ही मेरे हिसाब से मैं ये मान के चल रहा हूँ कि 40 का शेयर है, डिविडेंड से ही आपको कम से कम आपको बैंक एफडी से अच्छा रिटर्न आपको सिर्फ सिर्फ यहाँ पर डिविडेंड से मिल चुका है, ठीक है। बाकी का शेयर प्राइस में जो ग्रोथ होगा वो आपका प्रॉफिट है एक्स्ट्रा वाला। तो इस चीज़ को समझिए यहाँ पर IRCON में। IRCON की बात करें, सब कुछ बेहतर है, करंट प्राइस भी कम है, लॉन्ग टर्म में एफडी से भी अच्छा इसने रिटर्न कमा कर दिया है, अच्छा डिविडेंड भी पे कर रहा है, खरीदारी का अभी भी सही मौका है। 11 का इसका पीई है जबकि सेक्टर पीई 60 का है, तो भैया सस्ते पीई पर अवेलेबल है। 100% लोग कह रहे हैं कि खरीदारी करो, एनालिस्ट, ठीक है, 100% एनालिस्ट कह रहे हैं कि खरीदारी करो। तो देखिए दोनों ही कंपनियां बेहतर है, लेकिन दोनों ही कंपनी में खरीदारी के लिए आप में पेशेंस होना ज़रूरी है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार 2-3 महीने में कोई मूवमेंट नहीं आया है, मैं इससे फ्रस्ट्रेट हो चुका हूँ, मैं इसको बेच दूंगा। नहीं, बने रहो यहाँ पर, लॉन्ग टर्म के लिए बने रहो। और बोनस में आपको डिविडेंड तो मिलता ही रहेगा, लेकिन साथ साथ शेयर प्राइस अगर यहाँ से 3-4 रुपये 5-6 रुपये भी अगर बढ़ जाती है तो आराम से आपका 15% 20% का आपको रिटर्न यहाँ पर मिल जाता है। तो उस एंगल से अगर आप सोचोगे तो डेफिनेटली ये शेयर आपको काफ़ी हेल्प कर सकता है आने वाले दिनों में। और दूसरी बात यहाँ पर कि मार्केट जब ऑल टाइम हाइज पर है तो किसी एक प्राइस पे बहुत सारे शेयर्स कभी भी नहीं खरीद लेने चाहिए, धीरे धीरे ऐड करते चले जाओ। आरवीएन और Rail Vikas Nigam में हर एक रुपए की गिरावट में आप ऐड कर सकते हो और IRCON में हर 2 रुपए की गिरावट पर आप ऐड करते चल सकते हो। तो वीडियो को यहीं, यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Rail Vikas Nigam और IRCON इंटरनेशनल दोनों के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.